Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number twenty. Some toffees are bought at the rate of eleven for rupees ten and the same number at the rate of nine for rupees ten. If the whole lot if the whole lot is sold at one rupee per toffee, find the gain or loss percent on the whole transaction. तो क्या कह रहा है कि सम toffees, कुछ toffees जो हैं खरीदी जाती हैं इलेवन, किस रेट से? रेट दे दिया है कि इलेवन toffee को खरीदा जा रहा है टेन रुपीज़ में, ये पहला रेट है, ठीक है। और कितना खरीदा जा रहा है? कुछ सम toffees, हमें पता नहीं फिक्स की कितने toffees, लेकिन कुछ toffees जो है इस रेट से खरीदे जा रहे हैं। एंड the same number, जितना यहाँ पे खरीदा जा रहा है toffees, उतने ही नंबर में उतने ही toffees जो है खरीदी जा रही हैं इस रेट से, मतलब कि नाइन फॉर रुपीज़ टेन, ये दूसरा रेट है आपका, ठीक है, नाइन फॉर रुपीज़ टेन। अब कह रहे हैं कि if the whole lot, अब दोनों मिला करके जितना भी toffee खरीदी जा रही है, यदि उसको बेचा जाता है इस रेट से, मतलब कि वन rupee पर toffee, मतलब एक toffee का एक रुपया, इस हिसाब से बेच दिया गया जितना भी खरीदा गया दोनों केस में, तो फाइंड the gain और loss percent on the whole transaction. तो जितना भी ये ट्रांजेक्शन हुआ है इसमें गेन हुआ या Loss हुआ उसका परसेंटेज निकालिए। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जब सॉल्व करेंगे तो पहले आपको जो सम toffees बोल रहा है ना कि कुछ toffees हैं, उसको क्या माने हम, तो हम कई तरीके से सॉल्व कर सकते हैं इसको एक्चुअली। तो हम एक नंबर मान सकते हैं और वो नंबर जो है, जैसे यहाँ पर जो रेट दिया हुआ है, यहाँ पर इलेवन दिया हुआ है और यहाँ पे नाइन दिया हुआ है, तो इन दोनों का एलसीएम निकाल लेंगे और जो आएगा उतना मान करके सॉल्व करेंगे तो हमारा आसानी से बहुत ही ईजी वे में निकल जाएगा। लेकिन हम यहाँ पर कुछ और भी मान सकते हैं, जैसे कि एक्स मान सकते हैं। हम सम toffees को मान सकते हैं कि एक्स, मान लीजिए कि एक्स नंबर ऑफ toffees जो है वो इस रेट से खरीदा, तब भी सॉल्व कर सकते हैं। तो हम एक्स मान के करेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि आपको दिखेगा कि हाँ सच में एक्स मान सकते हैं। यहाँ पर एलसीएम निकालने में थोड़ा सा आप लोगों को कठिनाई हो जाती है, क्योंकि समझ नहीं पाते हैं, इसमें थोड़ा दिक्कत होती है। तो यहाँ पर हम एक्स मान के सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ मान लेंगे कि let x number of let x number of toffees toffees are bought. Okay, तो एक्स नंबर ऑफ toffees यदि खरीदी जा रही हैं तो पहला रेट है आपका इलेवन फॉर रुपीज टेन, मतलब इलेवन toffees को खरीदा जा रहा है रुपीज टेन में। तो यहाँ पर आप निकालेंगे हम लोग कि दोनों केस में दोनों केस में एक्स नंबर ऑफ toffees का निकाला जा रहा है, तो हम टोटल निकालेंगे, टोटल सीपी कितना हुआ और टोटल एसपी निकालेंगे। तो टोटल सीपी और टोटल एसपी निकालने के बाद हम गेन या Loss परसेंट के बारे में सोच सकते हैं, है कि नहीं? तो पहले जो है हमें निकालना पड़ेगा कि जो दो रेट से अलग अलग toffees का जो खरीदे खरीदे जा रहा है toffees, उन दोनों का अलग अलग जो सीपी होगा उसका टोटल सीपी कितना होगा, ये निकालेंगे पहले। तो पहले वाले रेट से पहले निकाल लेते हैं सीपी कितना होगा। तो यहाँ पर दिया हुआ है फर्स्ट रेट के अनुसार इलेवन फॉर रुपीज टेन, तो लिख सकते हैं यहाँ पर कि कॉस्ट ऑफ इलेवन toffees दिया हुआ है रुपीज टेन, टेन रुपीज। तो अब ये बताइए यहाँ पर निकाल सकते हैं ना कि so cost of one toffee कितना होगा, वन toffee होगा टेन अपान इलेवन, तो कॉस्ट ऑफ एक्स toffees कितना होगा। हम यहाँ पे लगा रहे हैं यूनिटरी मेथड, तो यहाँ पर हम एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टेन अपान इलेवन एक्स हो जाएगा। तो इतना रुपीज होगा कॉस्ट प्राइस होगा पहले वाले रेट के अनुसार एक्स नंबर ऑफ toffees का, ठीक है। अब हम निकाल लेते हैं दूसरे कॉस्ट ऑफ, जो दूसरा रेट है उसके हिसाब से। तो कॉस्ट ऑफ यहाँ पे बोला है नाइन toffees का, कॉस्ट ऑफ नाइन toffees दिया हुआ है कितना, टेन रुपीज। तो यहाँ निकाल सकते हैं कि कॉस्ट ऑफ वन toffee ये हो जाएगा टेन अपान नाइन रुपीज, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ एक्स toffees कितना हो जाएगा, यहाँ भी एक्स toffee का निकालेंगे, क्यों? क्योंकि बोला कि same number, same number of toffees कोई खरीदा जा रहा है इसी रेट से। तो एक्स toffee का निकालने के लिए क्या करेंगे, टेन एक्स अपान नाइन कर लेंगे, इतना रुपीज। तो ये हो गया आपका सीपी निकल गया पहले रेट से यहाँ पर इतना और दूसरे रेट से इतना, कितने का, एक्स toffees का, एक्स toffees यहाँ भी है एक्स toffees. तो हम टोटल सीपी निकाल लेंगे। सो, यहाँ पे हो जाएगा total CP of X toffees. तो एक्स toffees का टोटल सीपी क्या होगा, तो एक्स toffees अब नहीं है यहाँ पर, अब है टू एक्स toffees, क्योंकि पहले वाले रेट से जो है हम एक्स toffees खरीद रहे हैं और दूसरे वाले रेट से भी हम खरीद रहे हैं एक्स toffees, तो दोनों मिलकर हो जाएंगे टू एक्स toffees. तो total CP of two X toffees क्या हो जाएगा, CP of, CP at first rate, CP of two X toffees at first rate plus CP of, अच्छा यहाँ पर टू एक्स नहीं रहेगा बल्कि यहाँ पर एक्स रहेगा, क्योंकि एक्स टॉफ एक्स toffees का जो है फर्स्ट रेट निकाला जा रहा है और CP of X toffees at second rate, at second rate, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ten x upon eleven plus ten x upon nine. तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो मिलेगा, देखिए नाइन्टी नाइन हो जाएगा एलसीएम, इलेवन से नाइन नाइन बढ़ जाएगा नाइन्टी हो जाएगा ये, तो ये मिल जाएगा नाइन्टी एक्स प्लस ये नाइन से डिवाइड करेंगे इलेवन आएगा, इलेवन से मिलेगा तो यहाँ मिल जाएगा वन हंड्रेड टेन एक्स। दोनों को सॉल्व करेंगे तो मिलेगा आपको two hundred x upon ninety nine, ठीक है। तो ये आपका आ गया इतना रुपीज टोटल सीपी, ये आपका है टोटल सीपी, ठीक है। अब निकालेंगे टोटल एसपी। तो हम यहाँ पर क्या दिया है, देखिए रेट क्या दिया हुआ है, एक toffee का जो एसपी है वो दिया है वन रुपीज, ठीक है। तो हम लिख लेंगे यहाँ पर सिंस गिवन है हमारा कि SP of one toffee, SP of one toffee ये आपका है वन रुपीज, तो इट इम्प्लाइज, इसका मतलब कि SP of two x toffees कितना होगा, क्योंकि टू एक्स toffees हम लोग यहाँ पे खरीदे हैं तो टू एक्स toffees का यदि हम सीपी निकाले हैं तो टू एक्स toffees को हमें एसपी भी निकालना पड़ेगा। तो एक toffee का वन रुपीज प्राइस है तो टू एक्स toffees कितना हो जाएगा, बस मल्टीप्लाई कर देंगे टू एक्स से, यहाँ मिल जाएगा टू एक्स रुपीज, ठीक है। तो हमारा निकल गया एसपी भी निकल गया। अब यहाँ देख सकते हैं कि कौन सा बड़ा है, two hundred x upon ninety nine बड़ा है या टू एक्स बड़ा है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि two hundred upon two hundred x upon ninety nine जो है बड़ा होगा टू एक्स से, मतलब यहाँ पे Loss हो रहा है एक्चुअली, ठीक है। कैसे अब मैंने समझ में आया कि मतलब ये बड़ा है two hundred x upon ninety nine, तो हम यहाँ पर निकाल सकते हैं, इसको कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर कंपेयर कर लेते हैं, देखिए आपको कंपेयर करना पड़ेगा रफली, ठीक है। Two hundred upon ninety nine और आपका है यहाँ पर two x, two x upon one कर लीजिए। अब यहाँ पे एलसीएम हो जाएगा नाइन्टी नाइन, तो टू नाइन्टी नाइन से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा और यहाँ बचेगा टू हंड्रेड एक्स। अब वन से डिवाइड करेंगे तो नाइन्टी नाइन आएगा, नाइन्टी नाइन से टू से मल्टीप्लाई करेंगे क्या मिलेगा, है कि नहीं, वन से डिवाइड करेंगे क्या मिलेगा, नाइन्टी नाइन मिलेगा, नाइन्टी नाइन से टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू नाइन जा एटीन का eight, one carry over, two nine जा एटीन और वन नाइनटीन, तो वन नाइनटी एट एक्स मिल जाएगा। अब बताइए इन दोनों में कौन बड़ा है, ये बड़ा है ना, इसीलिए ये बड़ा हुआ है। ये क्या है, सीपी है, तो इसका मतलब सीपी बड़ा है एसपी से। तो इस तरह से आप पता कर लेंगे, कंपेयर कर लेंगे और पता कर लेंगे सीपी यहाँ पे बड़ा है, देयरफॉर यहाँ पे निकलेगा Loss. इसको मिटा देते हैं। तो इसी बात को लिखना पड़ेगा आपको यहाँ पर कि since CP is greater than SP so loss percent is equal to, Loss परसेंटेज हो जाएगा C P minus S P upon C P multiplied by hundred. आपको यही निकालना है बस। तो सी पी कितना है, सी पी आपका है ये two hundred x upon ninety nine minus S P कितना है two x rupees, two x upon one whole upon C P कितना है, सी पी यही रखेंगे two hundred x upon ninety nine into hundred. ये थोड़ा सा लिखने में बड़ा लग रहा है लेकिन आसान है, ठीक है, आप सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे, एलसीएम ले लेंगे, यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो मिलेगा 99 और 99 से डिवाइड करेंगे तो 200 ही मिलेगा, two hundred x minus one से डिवाइड करेंगे 99 मिलेगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो 198 मिलेगा अपान, यहाँ पे तो है ही यहाँ पर two hundred x upon ninety nine. अब देख सकते हैं आप कि ये जो ये वाला टर्म है 99, ये इससे कट जाएगा और जो बचेगा वहाँ से आंसर आएगा हमारा। और यहाँ पर थोड़ा हम इसको ऊपर कर लेते हैं ताकि सॉल्व कर पाएँ। तो यहाँ हो जाएगा क्या, टू हंड्रेड एक्स में से वन नाइन्टी एट एक्स यदि माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको टू एक्स अपान, यहाँ मिलेगा टू हंड्रेड एक्स और मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे है हंड्रेड, तो एक्स एक्स तो कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ से टू से कट हो जाएगा यहाँ पे तो टू वन जा हंड्रेड हो जाएगा और हंड्रेड से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो मतलब फाइनली मिलेगा आपको वन परसेंट। मतलब हर जगह पूरी तरह से कट चुका है हर चीज़, यहाँ मिल गया है वन परसेंट। तो वन परसेंट का क्या होगा, Loss होगा। Loss परसेंटेज कितना होगा, one percent, and this is your answer. तो देखिए ये तरीका था मतलब एक्स मान करके। तो आप क्या करोगे, एक्स नंबर ऑफ toffees का जो है दो रेट से, दोनों रेट से जो है निकाल लोगे सीपी और टोटल सीपी निकाल लोगे टू एक्स का, दोनों को ऐड कर दोगे तो मिल जाएगा इतना। अब जो है एसपी जो है निकाल लोगे तो two x, two x toffees को जो एसपी होगा वो टू एक्स रुपीज होगा, जो रेट दिया है उस हिसाब से। फिर हम देखेंगे सीपी जो है बड़ा है एसपी से, तो हम Loss परसेंट निकाल लेंगे यहाँ से ऐसे। या फिर एक जो एक जो तरीका होता है वह तरीका जो आपको बताया मैंने कि यहाँ पर आपको मानना पड़ेगा पहले कि 11 और यहाँ पर 11 है, 11 और यहाँ पर जो 9 है, इन दोनों का एलसीएम 99, 99 toffees का निकाल लेंगे यहाँ पर अलग अलग रेट। जैसे कि यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर है, जैसे यहाँ पर आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आपको मिलेगा ऐसे, देखिए यहाँ पर एक्स toffees का निकाले हैं ना, एक्स toffees का निकाले हैं पहले पहले, तो यहाँ पर निकाल लीजिएगा 99 toffees का, तो 99 toffees का निकालेंगे तो 99 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा यहाँ पे, और जब आप मल्टीप्लाई करोगे ना टेन अपान इलेवन में 99 से, तो क्या होगा, इलेवन हो जाए इलेवन, इलेवन हो जाए नाइन्टी नाइन हो जाएगा, तो मतलब कि नाइन्टी हो जाएगा, ये नाइन्टी रुपीज़ मिल जाएगा, एक नंबर मिल जाएगी, ठीक है। और यहाँ भी नाइन्टी रुपीज़ का निकालोगे तो मिलेगा आपको टेन अपान नाइन में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा नाइन्टी नाइन से, तो नाइन वन जा नाइन और ये कट जाएगा इलेवन, तो मतलब मिल जाएगा एक वन हंड्रेड टेन, और दोनों को ऐड करोगे तो नाइन्टी यहाँ रहेगा प्लस वन हंड्रेड टेन रहेगा, तो ये मिलेगा टू हंड्रेड, टू हंड्रेड मिल जाएगा। अब यहाँ पर निकालोगे जब यहाँ पर C P of ninety nine ninety nine को दो बार ऐड करो कितना मिलेगा, वन नाइन्टी एट मिलेगा। तो यहाँ पर मिलेगा सी पी जो है वन नाइन्टी एट मिल जाएगा और one ninety eight C P S P मिल जाएगा, एस पी जो है वन हंड्रेड मिल जाएगा। देखो यहाँ पे एस पी जो है छोटा हो जाएगा टू हंड्रेड से, तो आराम से यहाँ पर Loss परसेंट निकाल लोगे आप। Loss परसेंट क्या करोगे, two hundred C P minus S P one ninety eight upon यहाँ पर हो जाएगा सी पी, सी पी मीन्स हो जाएगा two hundred multiplied by hundred. Solve करोगे बस वही आएगा, two hundred minus one hundred करोगे तो टू अपान यहाँ पर रहेगा two hundred multiplied by hundred, तो जीरो जीरो कैंसिल हो गया और दो से दो कैंसिल हो गया, मतलब कि वन परसेंट। तो मतलब कि ये भी एक तरीका है कि 99 मान करके भी करेंगे तब भी हो जाएगा, यदि एक्स मान के करेंगे तब भी हो जाएगा। Thank you so much for watching, bye.